Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज मैं आप लोगों के लिए एक पीडीएफ का Introduction कर रहा हूँ। और ये जो पीडीएफ है ये टोटल आपका जो हिस्ट्री है वो आपकी इसमें पूरी कंप्लीट होगी। और ये जो 60 पेजेस हैं इस पूरी पीडीएफ में आप लोगों को 60 पेजेस मिलेंगे। और इसमें है क्या, इसमें यह है कि आप लोगों को लिस्ट मिलेंगी, जो important चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं, उनसे क्वेश्चंस बनते हैं और आप लोगों को पूरी लिस्ट मिलेगी और कुछ important क्वेश्चन भी आप लोगों को मिलेंगे। और बाकी हम जो एजेस हैं और जैसे अभी हमने महाजनपद काल कर दिया, अभी हम मौर्य काल करेंगे, फिर मौर्योत्तर काल करेंगे, तो ये सारा हम क्या करने वाले हैं, सारी चीज़ें वन बाय वन करेंगे। लेकिन साथ ही साथ आप लोगों के पास अगर short notes होंगे तो आप उन्हें अपने टाइम के हिसाब से आपको मैनेज करना है और आपको चीज़ें याद करनी है और कॉन्टीन्यूसली पढ़ते रहना है। इन चीज़ों के बारे में ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, लेकिन आप लोग अपने free टाइम में इन चीज़ों को कर सकते हैं, राइट। तो आते हैं अब कुछ यहाँ पर जो वंश हैं आप लोगों को वो याद करने हैं। तो सबसे पहले आता है आपका हर्यक वंश, ठीक है। यहाँ से आप लोगों को याद करना शुरू करना है। वैसे ये जो चीज़ें हैं यहाँ तक की जो टाइमलाइन है, पिछले वाली जो मैंने आप लोगों को पीडीएफ दी थी टाइमलाइन की, होपफुली कि आप लोग उसे कर रहे हैं। और अब आप लोगों को यहाँ तक आप लोगों को क्या करना है, याद करना है। इसे 1194 तक आप लोगों को याद करना है। उसके बाद अगर हम बात करें कि कौन सी important चीज़ें आती हैं, तो सबसे पहले आपका हर्यक वंश है। तो आप लोगों को क्या करना है कि इसे इसी तरह से इस लिस्ट को याद करना है। तो पहला जो आपको याद करना है वो है आपका हर्यक वंश। हर्यक वंश का जो फॉर्मूला है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो बी ए यू एन हम बोलते हैं ना, बाउन, तो बाउन आपको याद रखना है, ठीक है, बाउन। तो बी से हो गया आपका बिंबिसार, और ए से अजातशत्रु, और यू से उदयन, और यहाँ पर लिखा नहीं है वो है आपका नाग दशक, नाग दशक, ठीक है। और नाग दशक के बाद में आप लोगों को करना है शिशुनाग वंश। उसके बाद आता है आपका शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश में आप लोगों को याद रखना है शक। शिशुनाग वंश वाले काफ़ी शक किया करते थे, तो बहुत ही शकी हुआ करते थे, तो आप लोग इसे याद रख सकते हैं इस तरह से। तो शक करते थे कौन, शिशुनाग वंश वाले। तो ये हो गया, शिशु से आपको याद ही रहेगा कि श से शिशुनाग, और फिर क्योंकि जो शिशुनाग था वो एक्चुअल में जो बावन में आपका बावन में आपका नाग दशक था। तो नाग दशक को क्या किया था उसने, शिशुनाग उसका आ, सेनापति था और शिशुनाग बहुत ही आलसी इंसान था, तो उसका जो राज्य था उसे उससे छिन गया था। तो शिशुनाग ने उसे आ, उससे पूरा राज्य ले लिया था। तो उसके बाद आते हैं शक करते हैं कौन, शिशुनाग वाले क्या करते हैं, शक करते हैं। अब यहाँ पे आपको देखना है कि नंदी, नंद और नंद, इस तरह से आपको याद रह जाएगा। जो नंद वंश है सबके पीछे नंद ही आता है, तो महानंद, महापद्मानंद और घनानंद तीनों याद हो जाएंगे। उसके बाद आता है मौर्य वंश। तो महा मौर्य वंश में आप लोगों को आ, याद रखना है चबा अब। इसका फॉर्मूला क्या याद रखेंगे आप, चबा अब, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य, फिर आएगा आपका बिंदु बिंदुसार, उसके बाद आएगा अशोक, और फिर व से आप लोगों को याद रहेगा कि वृद्धरथ, वृद्धरथ। तो ये हो गया आपके चार, यहाँ तक मौर्य वंश तक आप लोग इस तरह से याद कर सकते हैं। तो पहला क्या था आपका, बावन से याद हो जाएगा आप लोगों को। शिशुनाग वाले काफ़ी शक किया करते थे, तो शिशुनाग और कालाशोक। उसके बाद आप लोगों का हो गया नंदवंश। नंदवंश में महानंदी, महापद्मानंद और घनानंद आ गए आपके। घनानंद जो था उसे हरा दिया था फिर चंद्रगुप्त मौर्य ने, और फिर उसके बाद में आपको वो याद रखना है चबा अब। तो चबा अब से आपका हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक और वृद्धरथ। उसके बाद आता है आपका शुंग वंश। तो शुंग वंश में आपका पुष्यमित्र, फिर अग्निमित्र, फिर वसुज्येष्ठ और वसुमित्र। तो ये हो जाएगा आपका शुंग वंश वाले क्या किया करते थे, जिस तरह से आपने देखा ऊपर जो शिशुनाग वंश था आपका, वो लोग शक किया करते थे। तो शुंग वंश वाले ये लोग आपकी क्या खाया करते थे, पाव खाया करते थे। तो आपको पाव की स्पेलिंग इस तरह से लिखनी है, ठीक है। तो पी से आपका हो जाएगा पुष्यमित्र, ए से अग्निमित्र और वसुमित्र, और लास्ट में आप लोगों का हो जाएगा वह वसुज्येष्ठ और वसुमित्र। तो यहाँ तक आप लोगों को शुंग वंश तक ये इस तरह से याद हो जाएगा। उसके बाद आते हैं आपके आंध्र वंश। अब इनको याद करने का क्या फ़ायदा है मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि क्या है कि आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो ये सभी नाम आप लोगों के सामने आते रहेंगे। अब अगर आप लोगों को ये नाम किसी भी तरीके से याद है, चाहे आपने शॉर्टकट से क्या किया या आपने इन्हें रट दिया, तो किसी तरीके से तो ये आप लोगों को याद हो जाएंगे। अब उनसे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आप लोगों को इजीली याद हो जाएगी। ऑलराइट, तो इसलिए हमें क्या करना है, पहले जो लिस्ट है कम से कम ये जो सिक्सटी पेजेस हैं इनमें आप लोगों को थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते रहना है। आ, आप रोज़ क्या कीजिए, एक कोई सी कोई सी एक लिस्ट उठा लीजिए, ठीक है, इस वाली पीडीएफ से बस ये पढ़ाने का मेरा मतलब यही है, आज की जो क्लास है उसमें यही है कि आप लोगों को किस तरीके से इसे यूज़ करना है इस पीडीएफ को। तो रोज़ आपको क्या करना है, जैसे आपने एक ये लिस्ट ले ली आज, आपने इस लिस्ट को करने की कोशिश कर दी और इसको लगभग फिफ्टी परसेंट हो गई। फिर दूसरे दिन आपने ये कर लिया तो आपका इसका Introduction हो गया। फिर तीसरे दिन कोई तीसरी जो लिस्ट है वो उठा ली। तो इस तरह से आप लोगों को इसे करते रहना है। तो फिफ्टी सिक्सटी डेज़ में आप लोगों को काफ़ी सारी जो लिस्ट होंगी हिस्ट्री से रिलेटेड वो याद हो जाएंगी और उनसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आप लोगों को आएंगे। तो यहाँ पे आपका क्या है, जो आंध्र वंश है उसमें आपका शिमुक, शतकर्णी और गौतमी, गौतमी पुत्र। उसके बाद आता है आपका कुषाण। कुषाण में है आपका कुजुल कडफिस। तो ये कडफिस से रिलेटेड क्वेश्चंस हम अभी करेंगे, इसे रिलेटेड क्वेश्चन आपको मौर्य वंश में भी देखने को मिलेंगे उसके बाद। और फिर बिंब कडफिस, तो दोनों क्या हैं आपके कडफिस कडफिस हैं, ठीक है। तो कुषाण वंश वाले क्या करते थे, फिश बहुत खाते थे, आप लोगों को याद ये रखना है, ठीक है। कुषाण वंश वाले फिश खाते थे। और शक कौन से करते थे, शिशुनाग वाले। और पाव वाले कौन से थे, पाव बेचने कौन जा रहे हैं, शुंग, शुंग वंश वाले आ, जा रहे हैं पाव बेचने के लिए, या वो पाव खाते थे। नंद वंश में आप लोगों को बस ये याद रखना है कि जो ये महानंदी, महान, महापद्मानंद, घनानंद है, ये है। और बावन, हर्यक वंश बावन आपको याद रखना है, बी ए यू एन। ये लिखे नहीं है यहाँ पर, ये आप लोगों को वीडियो के साथ साथ में लिखते हुए चलते जाना है। उसके बाद अगले पेज, पेज में आ जाते हैं। ये है आपके। उसके बाद आप लोगों ने देखा कुषाण वंश में आपके कनिष्क और वासुदेव भी आ जाते हैं। कनिष्क बहुत important राजा रहे, इनसे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं। आ, बौद्ध जो काल है उसमें भी। उसके बाद है आपका कनिष्क और वासुदेव और वाकटक। फिर आते हैं वाकटक वंश। मैंने आप लोगों को एक जो मैप वाली पीडीएफ दी है उसमें भी ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती होंगी। आप लोगों ने होपफुली वो मैप्स किए होंगे या देख रहे होंगे। विंध्य शक्ति और प्रभावित गुप्ता, ये दोनों क्या है, वाकटक से वंश से हैं, ज़्यादा क्वेश्चन इनसे नहीं पूछे जाते। उसके बाद आते हैं आपके गुप्त वंश। गुप्त वंश को स्वर्ण युग भी कहा जाता है प्राचीन काल का भारत के। तो इसके जितने भी राजा हैं वो आप लोगों को याद होने चाहिए। पहला है आपके श्रीगुप्त, फिर घटोत्कच, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, फिर आते हैं रामगुप्त, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त और उसके बाद है आपके स्कंद गुप्त। फिर आता है पुष्यभूति वंश। पुष्यभूति वंश में है आपके प्रभाकर वन, प्रभाकर वर्धन, राज्यवर्धन द्वितीय और फिर आते हैं हर्षवर्धन। हर्षवर्धन का आप लोगों ने देखा होगा कि जो राज्य है, हमने uttarakhand के इतिहास में भी पढ़ा कि उनका राज्य क्षेत्र यहाँ तक भी रहा, uttarakhand तक भी रहा था। उसके बाद आता है आपका चोल वंश, विजयालय, राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम और कुलातुंग।
ये इन्होंने आपका जो चोल वंश था, इन्होंने चोल हो गए या पाल हो गए, चालुक्य हो गए, राष्ट्रकूट, पल्लव, ये सभी आप मैप में देख सकते हैं। तो चोल वंश जो थे आपके, इन्होंने साउथ में, साउथ वाले एरिया में क्या किया था, अपना राज्य विस्तार किया था। इसमें जो राजेंद्र प्रथम थे, ये बहुत ही शक्तिशाली राजा हुए थे। उसके बाद आते हैं पल्लव वंश, सिंह विष्णु अवनी सिंह, महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन द्वितीय और नरसिंह वर्मन द्वितीय। तो ये तो आपको इजीली याद हो जाएंगे क्योंकि ये प्रथम और द्वितीय ही हैं, फर्स्ट और सेकंड ही है। उसके बाद आता है आपका दंती दुर्ग, गोविंद, अमोघ वर्ष और कृष्ण द्वितीय। ये थे आपके राष्ट्रकूट में। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये जितने राज्य लिस्ट हैं ये आपको बस एक साथ आपको सारे याद नहीं करने हैं, नहीं तो आप खुद ही फ्रस्ट्रेट फील करना शुरू कर देंगे। आप एक दिन बस बहुत छोटी छोटी कोई भी चीज़ उठा लीजिए इस पीडीएफ से, लेकिन लाइन वाइज कीजिए, फर्स्ट वाले ना फर्स्ट से लेते हुए चलिए, थोड़ा थोड़ा लीजिए। जैसे आपने एक दिन गुप्त वंशी याद कर लिया कि ठीक है इतने मुझे नाम याद हो जाएं, या थोड़ा सा अगर रिटेंशन अच्छा है तो आप पूरा याद कर सकते हैं, दो तीन जो वंश है उनको याद कर सकते हैं, फिर ऐड करते हुए उन्हें चलिए। उससे जाकर आपकी वोकेबलरी जो होगी हिस्ट्री से रिलेटेड ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ से चलते हैं आगे, राष्ट्रकूट वंश, इसमें आपके दंत दंती दुर्ग और गोविंद, अमोघ वर्ष और कृष्ण द्वितीय थे। तो आप लोग याद रख सकते हैं कि जैसे राष्ट्रकूट आपको याद करना है तो राष्ट्रकूट में क्या होगा कि एक दुर्ग बना लीजिए कि ये आपका क्या है, आपका दुर्ग है, और वहाँ पे क्या है, कृष्ण है, ठीक है, गोविंद, एक तरफ कौन खड़े हैं, गोविंद है, और एक तरफ कौन है आपके, कृष्ण है। तो इसे गोविंद मान लीजिए और इन्हें कृष्ण मान लीजिए। देखिए गोविंद और कृष्ण दोनों कृष्ण के ही नाम हैं, ठीक है, और उनके पास एक अमोघ शक्ति है, उन्होंने अपने हाथ में क्या की है, अमोघ शक्ति रखी हुई है। अलग अलग वंश के लिए अलग अलग तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने कुछ ना शॉर्टकट बना सकते हैं और उनसे हम याद रख सकते हैं। तो ये आप लोगों को राष्ट्रकूट, अपनी राष्ट्र की रक्षा के लिए ये सारी चीज़ें की हुई हैं। ये आपके कृष्ण हैं, ये आपके गोविंद हैं और ये आपके कृष्ण हैं। उनके हाथ में क्या है, अमोघ शक्ति रखी हुई है। अमोघ का मतलब होता है, क्योंकि आप लोगों को हिंदी भी करनी है, तो अमोघ का मतलब होता है जिससे जिसे हराया ना जा सके। तो ये आप लोगों को राष्ट्रकूट वंश यहाँ से याद हो जाएगा। उसके बाद आता है चालुक्य, चालुक्य वंश। चालुक्य वंश में आप लोगों के पास है जय सिंह, पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय। तो ये बहुत चालू हुआ करते थे, ये सिर्फ माला जपा करते थे, आप लोगों को याद रखना है, ये सिर्फ माला जपा करते थे और सारे युद्ध जीत जाया करते थे। कौन? चालुक्य वंश। तो चालुक्य वंश क्या किया करते थे, ये लोग माला जपते थे बस। तो कुछ मैंने आप लोगों को शॉर्टकट बना के दे दिए हैं, आप लोग उनसे याद रख सकते हैं और इनको रिलेट कर सकते हैं। तो ये क्या करते थे, माला जपते थे और अपने पास शक्तियाँ इकट्ठी कर लेते थे। कौन? जो चालू हुआ करते थे, बहुत चालू थे। तो, तो आप लोगों को जपो से याद जपा करते थे, ज से हो गया जय सिंह और प से हो गया आपका पुलकेशिन प्रथम और द्वितीय, ठीक है, जपा करते थे। उसके बाद आता है गुर्जर प्रतिहार वंश। गुर्जर प्रतिहार वंश, अब इनसे क्वेश्चंस एक्चुअली जो आ, आएंगे वो इसके अंदर से आएंगे, लेकिन एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि इनके जो शासन थे ये कहाँ कहाँ थे और इनकी जो राजधानियाँ थी वो कहाँ कहाँ थी। तो वो हम सब जो पीडीएफ जो notes हम हमारे बन रहे हैं उनमें हम करते जा रहे हैं। बस आपको यहाँ से सिर्फ लिस्ट। गुर्जर प्रतिहार वंश, इसमें आपके नागभट प्रथम, वत्सराज, नागभट द्वितीय, भोज और राजपाल आएंगे। अब इसमें आप लोगों ने, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये लोग क्या किया करते थे, जपा करते थे, माला जपा करते थे। लेकिन जो गुर्जर लोग थे वो नाव में रहते थे। किसमें बैठे रहते थे गुर्जर लोग? नाव में रहते थे और नाव से फाइट किया करते थे, ठीक है। तो आप लोगों को इस तरह से नागभट प्रथम और व से वत्सराज करेंगे आप, और फिर नाग प्रथम का द्वितीय हो जाएगा आपका, राइट। और फिर भोज और आ, राज्यपाल नेक्स्ट हो गया। अब इसके बाद आता है आपका पाल वंश। पाल वंश का जो संस्थापक था वो गोपाल ही था, ठीक है। और फिर इन सभी के पीछे क्या थे, पाल लगे हुए थे, तो आप लोग इसे इजीली याद कर सकते हैं। गोपाल हो गया, धर्मपाल हो गया, देवपाल हो गया और महिपाल हो गया। अगर आप लोगों को कोई शॉर्टकट जैसे आ, अगर आपने बनाने शुरू किए हैं, अगर आपको लगता है कि ये बहुत ही अच्छा शॉर्टकट मैंने बनाया है किसी चीज़ का, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, किसी और की मदद उससे हो सकती है। नेक्स्ट है आपका गहड़वाल वंश। इसमें आपके गोविंद आ गए, गोविंद चंद, विजय चंद, जयचंद। उसके बाद आते हैं चंदेल, नन्नुक, धंग, गंड, विद्याधर, चौहान वंश, चालुक्य वंश। उसके बाद तो आप लोगों को क्या करना है, इसी में आपके ना जो चौहान वंश आ गए उसमें वासुदेव इसके संस्थापक थे, पृथ्वीराज तृतीय। चालुक्य वंश, इसमें मूलराज प्रथम, इन्होंने इसका इसकी इसके संस्थापक थे ये। और नेक्स्ट है आपके भीम प्रथम, जयसिंह सिंहराज, कुमारपाल, मूलराज द्वितीय और भीम द्वितीय। उसके बाद परमार वंश, यहाँ तक आप लोगों को इसे याद करना है। उसके बाद आती है आपके पास नेक्स्ट जो चीज़ें हैं, ये बहुत important चीज़ है, ये आप लोगों को याद रखनी है।
जो आपका महत्वपूर्ण सन और संवत है, इनसे क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों के पास कि कौन सी कब पूछ कब से शुरू हुआ था। इसे आ, देख लेते हैं। तो पहला आपका पूछा जाएगा कि जो विक्रम संवत है, विक्रम संवत वो कब से शुरू हुआ था, तो ये आपका होगा 58 ईसा पूर्व। को यहाँ पर कंफ्यूजन भी हो जाता है कि जो ईसा पूर्व है या ईस्वी है ये किस तरीके से आ, होते हैं आ, या कौन से टाइम किस तरह से हमें निकालना है, क्योंकि कई बार आ, विक्रम संवत और आपका शक संवत में डिफरेंस पूछा जाता है। तो आप लोगों को बस इस टाइम मैं आप लोगों को एक आइडिया दे देता हूँ कि ये है आपका एक ईस्वी, ठीक है। जैसे आप लोग देखिए हम अभी 2020 में हैं, ठीक है, और कल से क्या हो जाएगा, 2021 हो जाएगा। तो आप लोगों को क्या है कि अभी हम एक से इक्कीस दो हज़ार बीस तक पहुँचे हैं। तो ईस्वी की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ ईसा पूर्व की बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, तो ये आपका हो गया बीसी। तो यहाँ से हम पीछे की तरफ जाएंगे माइनस वन माइनस टू, तो ये आपका हो गया फिफ्टी एट में। तो जो ईस्वी था उसमें आप क्या करेंगे, 58 यहाँ से माइनस कर देंगे, तो आप लोगों का माइनस पीछे की तरफ आप चलेंगे, ठीक है। तो आपको 58 ईसा पूर्व जो है वो विक्रम संवत तब से शुरू हुआ था। अब यहाँ लिखा है 78 ईस्वी, तो 78 ईस्वी क्या होगा आपका, इधर को प्लस में आएगा, ठीक है, 78। अब ये कहीं कहीं पर 58 या 57 हो सकता है, ठीक है, और आप लोगों को इसको ध्यान रखना है, ठीक है, कि 57 या 58 हो सकता है। ये कई जगह 57 दिया हुआ है, 58 दिया हुआ है, इस तरह से। तो चलो ये मैं आप लोगों को निकालना बताऊंगा कि किस तरीके से इसे प्रॉपर तरीके से आप लोग निकालेंगे। अब इन दोनों के बीच का अगर आप डिफरेंस देखेंगे, इन दोनों का डिफरेंस, तो आप इसे और इसे जोड़ देंगे, ऑलराइट। तो इस तरह से भी आप लोगों को क्या आप लोग कर सकते हैं इसे। लेकिन फ़िलहाल जो इस पीडीएफ को बताने का मकसद था मेरा वो ये था कि तैयारी के साथ साथ आप लोगों को कुछ लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल याद करते हुए चलना है। अब जैसे मैंने बताया आप लोगों की ये जो जब भी आप इसे याद करें इस तरह की नंबर वाली लिस्ट, तो आपको 58 ईसा पूर्व, 78 ईस्वी इस तरह से याद करने की, या 248 ईस्वी इस तरह से याद नहीं करना है इसे। आपको सिंपली किस तरह से याद करना है, 58 कहीं पे भी लिखते हुए जाइए, 5 8 7 8 2 4 8, तो आपको पता रहेगा कि इन तीन का जब भी आपको दिखेंगे कि अच्छा ओके यहाँ पे 8 8 8 है, तो दिमाग में आ जाएगा आपका, ठीक है। और 2 4 8 आपको किस तरह से, टू फोर जा क्या होता है, एट ही होता है, तो ये आपका सेवन एट कॉन्टिन्यूस में है आपका सेवन एट, ठीक है, तो ये आप लोगों को याद हो जाएगा। Three one nine तो जो फर्स्ट था अपना क्या था, 58 था, सेकंड क्या था आपका 78 था, तीसरा क्या था आपका 248 था, फिर आपका है 319, 319, 31 से 319 से 320 तक क्या है। आप लोगों को अभी इधर इधर याद करने की ज़रूरत नहीं है, अभी पहले आप इसी लिस्ट को याद कीजिए। जब आपको ये लिस्ट याद हो जाएगी तो आपको ये चीज़ें ऑटोमेटिकली याद होनी शुरू हो जाएंगी। तो उसके बाद में आ जाएगा आपका 606 हो गया आपका, उसके बाद six zero, six twenty, six two two हो गया, वन जीरो सेवन सिक्स हो गया और वन, ट्रिपल वन थ्री। तो आपको याद रखना है triple one three and then thirteen and fourteen, ठीक है, थर्टीन एंड फोर्टीन और one one nine, one one triple one and nine, triple one and nine. तो लास्ट वाले जो हैं आपके वो क्या है आपके इस तरह से हैं, देखिए वन वन थ्री एंड यहाँ हो गया आपका फोर्टीन और यहाँ पे हो गया आपका वन वन नाइन। तो ये इतनी चीज़ें आप लोगों को यहाँ तक ये लोग याद हो जाएंगे। ये चीज़ें मैंने आपको वेदों के साथ में भी आप लोगों को बताई थी, ठीक है। तो एक दिन आप सिंपली किसी टाइम जब आप पढ़ते पढ़ते थक जाएं तो आप सिंपली एक ये एक बॉक्स ले लीजिए और इस बॉक्स को याद रख लीजिए। जैसे कि आ, आप याद कर सकते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था इसका जो शॉर्टकट था आपका वेदों को याद करने का, वो क्या था आप लोगों का था सारी सारी आयु, ठीक है, सारी आयु से आपको चारों वेद याद हो जाते हैं। तो इस तरह से आप लोग इन्हें याद कर सकते हैं। तो होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, इस पीडीएफ को आपको किस तरह से यूज करना है। आप इसे, इसे बहुत अच्छे तरीके से यूज करेंगे, पूरे 60 पेजेस को बिल्कुल मगअप करेंगे, रटेंगे, तो आपको जो हिस्ट्री पोर्शन है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। बाकी हम लोग और चीज़ें करते हुए जा रहे हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में।